नासा एक ऐसा रोबोटिक स्नेक बना रहा है जिसे शनी के चांद एंसलाडस पर भेजा जाएगा जहां ये एलियन जीवन की खोज करेगा इस रोबोटिक स्नेक का नाम एक्जो बायोलजी एक टैंट लाइफ सर्वेयर रखा गया है एंसलाडस शनी के चंद्रमाओं में से एक है जिसका व्यास करीब 505 किलो मीटर का है पर इस चांद की सतह पूरी तरह बर्व से ठका हुआ है और इस बर्व के बनी सतह के नीचे करीब 10 किलो मीटर गहरा पानी का समुद्र मौजूद है और नासा को लगता है कि इस गहरे समुद्र में पहले से ही कोई एलियन जीव मौजूद हो सकता है इसलिए नासा ये रोबॉर्टिक स्नेक बना रहा है जो इसके बर्वीले सतह के नीचे मौजूद गहरे समुद्र में जाकर ये पता लगाएगा कि बहाँ पे क्या है क्योंकि काफी ज्यादा संभावना है कि Enceladus Moon के गहरे समुद्र में पहले से ही कोई जीवन पनप रहा हो